Hello friends, welcome to my YouTube channel BullMarkets. आज Infosys के फोर्थ क्वार्टर के रिजल्ट्स डिक्लेयर हुए हैं। हम उन्हें एनालाइज करेंगे एकदम सिंपल लैंग्वेज में और डिसाइड करेंगे कि हमें Infosys में long term के लिए इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं, कंपनी ने कितना Dividend दिया है और क्या है कंपनी की बायबैक प्राइस, ये सारा कुछ इस वीडियो में है। अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को एंड तक देखिए। सबसे पहले हम Infosys की रेवेन्यू देखेंगे। फोर्थ क्वार्टर में कंपनी की रेवेन्यू है 26,311 crore rupees, year on year 13% की सॉलिड ग्रोथ है। वही क्वार्टर ऑन क्वार्टर नॉर्मल 1.5% की ग्रोथ दिखाई दे रही है। अभी हम Infosys के नेट प्रॉफिट्स देखेंगे। फोर्थ क्वार्टर में कंपनी का नेट प्रॉफिट है 5076 crore rupees, year on year solid 17% की ग्रोथ है। वही क्वार्टर ऑन क्वार्टर नेगेटिव 2.6% की ग्रोथ दिखाई दे रही है। अभी हम Infosys के एनुअलाइज फिगर्स देखेंगे। रेवेन्यू 10.7% से ग्रो किया है फाइनेंशियल ईयर 2021 में, वही प्रॉफिट 16.6% से और ईपीएस 17% की ग्रोथ दिखा रहा है फाइनेंशियल ईयर 2021 में, जो कि काफी पॉजिटिव दिखाई दे रही है। Infosys ने फोर्थ क्वार्टर में 15 रुपीस का Dividend डिक्लेयर किया है, जिसकी रिकॉर्ड डेट है 1 जून 2021। अगर आप ये शेयर 1 जून के बाद बेच देते हो तो भी आपको इस कंपनी का Dividend मिलेगा। कंपनी की एजीएम है 25 जून को और आपके खाते में ये dividend first week of July में आ जाएगा। कंपनी ने बायबैक डिक्लेयर किया है, जिसकी मैक्सिमम प्राइस है 1750 rupees per share through open market. Company ने टोटल बायबैक डिक्लेयर किया 9200 करोड़ का। Infosys का करंट मार्केट प्राइस है 1397 रुपीस, Dividend यील्ड 1.25% है, जो कि एक काफी अच्छा यील्ड है। रिटर्न ऑन इक्विटी 25% है, जो कि एक काफी अच्छा नंबर दिखाई देता है। लास्ट 10 इयर्स का सेल्स ग्रोथ है 15% का, वही लास्ट 10 इयर्स का Profit Growth है 10% का। अगर आपने Infosys में दस हजार रुपए निवेश किए होते 10 साल पहले, तो आज आपके पास में लगभग 40,000 रुपीस होते at the rate of 15% excluding dividend, जो कि एक काफी अच्छा नंबर माना जाता है। अगर आपको long term के लिए Infosys में इन्वेस्ट करना है तो आप जरूर कीजिए, क्योंकि एक लीडिंग आईटी सेक्टर कंपनी है। रिटर्न ऑन इक्विटी 20% से ज्यादा की है, जो कि एक काफी अच्छा नंबर है। ये एक Debt Free कंपनी है, ये एक हाई Dividend पेइंग कंपनी है और रेगुलरली कंपनी Dividend पे कर रही है। लास्ट 10 इयर्स का सेल्स और Profit Growth 10% से ज्यादा का है, जो कि एक काफी अच्छा पॉजिटिव साइन माना जाता है। अगर आपको कोई और आईटी स्टॉक में इन्वेस्ट करना है long term के लिए तो आप TCS, HCL Tech या विप्रो के साथ जा सकते हो। तीनों ही कंपनीज फंडामेंटली काफी स्ट्रॉन्ग कंपनीज है और आने वाले समय में आपको अच्छा खासा रिटर्न कमा के दे सकती है। कंपनी ने ओके ओके रिजल्ट्स डिक्लेयर किए हैं। अगर आप ऑलरेडी कंपनी में इन्वेस्टेड हो तो आप बने रह सकते हो इस कंपनी में। अगर आप फ्रेश इन्वेस्ट करना चाहते हो तो आप TCS या HCL Tech के साथ भी जा सकते हो, apart from Infosys. Thanks for watching guys. अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसी स्टॉक आइडियाज के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।